हलो फ्रेंड्स, वेलकम टो माई चैनल आल अबाउट फैप्स क्या आपने कफे सोचा है बारिश के बाद इंद्रधनूश याने रेंबो क्यों दिखाई देती है और ये कैसे बनती है तो चलिए आज हम आपको इससे जुरे बात बताते हैं लेकिन उससे पहले आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबा दे ताकि आपको ऐसे ही वीडियो और भी देखने मिले तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ सूरज के किरनों में साथ रंग होती है जो के प्रिजम के जरीए ही पता चलता है बारिश के बुंदे ट्रांस्परेंट प्रिजम का काम करती है और जब सूरज के किरन प्रिजम में से गुजरती है तो वो साथ रंगों में बढ़ जाती है और इसे वज़े से हमें इंद्रधनुष के साथ रंगों का क्रम लाल, नारंगी, पीला, हारा, नीला, जामुनी और बैंगनी होता है। हाला कि बारिश के साथ जब धूब भी होती है तो ही हमें इंद्रधनुष देखने मिलता है। और तो और जब सुरज आपके पीछे और बारिश आगे हो रही हो तब भी इंद्रधनुष देखने मिलते हैं। इसके इलावा बड़े-बड़े ज़र्णों के पास आम तोड़ पर इंद्रधनुष देखने मिलते हैं। क्या कभी आपने एक साथ दो-दो इंद्रधनुष देखे हैं? कमेंट करके जरूर बताए. जी हाँ, कभी-कभी तो एक साथ दो-दो इंद्रधनुष भी दिखाई पड़ती है, जिसमें एक इंद्रधनुष तो सीधा होता है, तो दूसरा उल्टा होता है. इंद्रधनुष हमेशा सुभा की समय पश्चिम की तरफ और शाम को पुर्व की तरफ दिखाई पड़ती है. तो इस वीडियो में बस इतना ही. फिर मिलते हैं एक और वीडियो में एक और टॉपिक के साथ.